आपके face shape के हिसाब से बेस्ट सनग्लासेस कौन से रहेंगे उसे पहचानने के लिए एक बहुत ही इजी और अल्टीमेट वीडियो लेके आया हूं आपके लिए। मतलब इस वीडियो के सिंपल थ्री स्टेप्स यूज करते हुए आप बिना टाइम वेस्ट करे बस पांच सेकंड में अपने लिए कमाल के सनग्लासेस चूज कर लोगे। और आपको वीडियो के बिल्कुल एंड में दो बोनस टिप्स दूंगा आज। पहली बोनस टिप में तो मैं आपको आपका face shape ढूंढने के लिए एक तगड़ी ऐप बताऊंगा और दूसरी बोनस टिप में अगर आप नजर का चश्मा पहनते हैं तो उस केस में आप सनग्लासेस बेस्ट तरीके से कैसे पहने जिससे आप स्टाइलिश भी लगें और आपको देखने में भी कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इसलिए ये कमाल की वीडियो पूरी एंड तक देखना और style Saiyan यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो ऐसी ऑसम कंटेंट के लिए। अब यार इंटरनेट पे या यूट्यूब पे जो भी आर्टिकल्स हैं या फिर वीडियोस है sunglasses according to your face shape पे, उन सबके हिसाब से आपको कुछ हेक्टिक और कॉम्प्लिकेटेड मेजरमेंट्स करने पड़ते हैं अपने लिए राइट सनग्लासेस लेने के लिए। लेकिन यार मैं ये खुद मानता हूँ कि कोई भी बंदा इतने कैलकुलेशन करके अपने लिए सनग्लासेस या फ्रेम्स नहीं खरीदता, इसलिए आपके लिए इस वीडियो में बिल्कुल सिंपल थ्री स्टेप प्रोसेस लेके आया हूं मैं। उन तीन स्टेप्स में से फर्स्ट स्टेप है checking the width of your sunglasses. तो पहले स्टेप में अपने को अपने सनग्लासेस की चौड़ाई चेक करनी है कि आपके फेस पे सही आ रही है कि नहीं आ रही है। इसके लिए आपको ये जानना सबसे जरूरी है कि आपका जो चीक बोन्स का साइज होगा या फिर चौड़ाई होगी, आपके गॉगल्स का साइज भी रफली उतनी चौड़ाई का होना चाहिए। अब इस चीज का अंदाजा आपको कांच के सामने खड़े होने से इजीली हो जाएगा। अगर आपके सनग्लासेस आपके चीक बोन से ज्यादा चौड़े या फिर छोटे रहे तो उन दोनों केसेस में आप अच्छे नहीं लग पाओगे कभी। अब इसके बाद जो अपना सेकंड स्टेप आता है वो है चेकिंग the length या फिर लंबाई ऑफ your sunglasses. अब जनरल केसेस में या तो आपका फेस का लेंथ आपके फेस की विड्थ से लंबा होगा या फिर आपका फेस का लेंथ और विड्थ सेम डायमेंशन के होंगे। इन दोनों केसेस में से आपका फेस भले ही कोई सा भी हो, आपको अपने चश्मे की लेंथ देखने के लिए अपनी नाक को एज अ रेफरेंस की तरह लेना पड़ेगा, क्योंकि अपनी जो नाक होती है वो बिल्कुल सेंटर पोर्शन होता है अपने फेस का। तो आपके सनग्लासेस आप पे कितने लंबे या छोटे हैं वो इसी से डिसाइड होता है मेनली। अब इससे सीधा सीधा मेरा मतलब यह है कि आपके गॉगल्स की जो भी लंबाई रहेगी वो सिंपली आपके नाक के बीच से लेकर आपके नाक का जो मोटा पार्ट है उसके बीच तक ही रहनी चाहिए। और इस चीज का रफ अंदाजा आप कांच के सामने खड़े होंगे तो आपको अपने आप पता लग जाएगा। इससे छोटे जाएंगे अगर आपके गॉगल्स तो आपका फेस बहुत बड़ा लगेगा और गॉगल्स बहुत छोटे लगेंगे। और इससे बड़े सनग्लासेस अगर आप पहनोगे तो ऐसा लगेगा कि इन्होंने आपकी पूरी शक्ल ही ढकी हुई है। और आप एक और बात का ध्यान रखना कि या तो आपका चश्मा आपके आईब्रोज से जस्ट नीचे आना चाहिए और या तो बस आईब्रोज के जस्ट ऊपर आना चाहिए उनको ढकता हुआ। अगर आपके सनग्लासेस आपके आईब्रोज से ऊपर निकल जाते हैं तो वो लड़कियों के टाइप के गॉगल्स में आ जाता है, इसलिए आप ये गलती भी बिल्कुल ना करें। अब फाइनली अपना थर्ड स्टेप है picking the right shape of the sunglasses for you. अपन ने इजीली विथ और लेंथ की तो बात कर ली है, अब सनग्लासेस का शेप जो अपने पे अच्छा लगेगा उसके लिए अपने को अपना खुद का face shape समझना जरूरी है। तो यार वैसे तो इस दुनिया में हजारों फेस शेप्स हैं, पर उन एक्स्ट्रा फालतू के फेस शेप्स की कॉम्प्लिकेसी में नहीं पड़े अगर अपन, तो मेनली बस चार तरीके के face shape अपने लिए इंपॉर्टेंट हैं, जो कि है राउंड, स्क्वायर, ओवल और ट्रायंगल। अब इनमें से आपका भले ही कोई भी face shape हो, आपको उस face shape के जस्ट अपोजिट शेप के ग्लासेस पहनने हैं ताकि आपका फेस उस ग्लासेस को पहनने के बाद बिल्कुल बैलेंस लगे। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आपका राउंड face shape है जिसमें कोई भी स्ट्रक्चर नहीं होता, बिल्कुल गोल मटोल होता है, तो उस पर आप बिल्कुल स्ट्रक्चर वाले स्क्वायर ग्लासेस पहनोगे तो बेस्ट लगोगे, क्योंकि जो स्क्वायर शेप है वो आपके गोल चेहरे को बिल्कुल बैलेंस कर देगा और आपकी सारी की सारी कमियां छुपा देगा। सिमिलरली अगर आपका बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड स्क्वायर फेस है तो उसके लिए आपको राउंड सनग्लासेस पहनने पड़ेंगे ताकि आपका फेस अगेन बैलेंस्ड हो जाए। इसी लॉजिक के हिसाब से जो ओवल face shape होता है वो थोड़े लकी शेप्स में आता है, क्योंकि इस पे हर एक टाइप के गॉगल्स जचते हैं। फिर लास्ट में जो अपना ट्रायंगल face shape बचता है इस पे भी हर एक टाइप के गॉगल्स जचेंगे एक्सेप्ट बिल्कुल स्क्वायर और बिल्कुल राउंड ग्लासेस। इन दोनों को ही आप अवॉइड करना। अब ताकि आपको ये सब याद नहीं रखना पड़े, इसलिए जो भी सनग्लासेस की शेप्स आप पे जचेंगे या नहीं जचेंगे उसकी पूरी फोटो स्क्रीन पे है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब जो मैंने आपको तीन स्टेप्स अभी बताए उसकी क्विक समरी मैं आपको अभी दे देता हूँ। अपन ने पहले स्टेप में तो विड्थ देखी थी ग्लासेस की, जो आपके चीक बोन से बड़ी या छोटी नहीं रहनी चाहिए, अप्रोक्सीमेटली फिट रहनी चाहिए। फिर सेकंड स्टेप गॉगल्स की लेंथ देखते समय आपको बस ये ध्यान रखना है कि गॉगल की लेंथ आपके नाक के बीच से आपके नाक के मोटे पोर्शन के बीच में रहे। फाइनली थर्ड स्टेप में आपने ये जाना कि भले ही चारों में से आपका कोई भी face shape हो, आपको अपने face shape को बैलेंस करना है उसके अपोजिट शेप के गॉगल्स पहन के। अब एट लास्ट वीडियो की स्पेशल बोनस टिप्स के बारे में बात करते हैं। इसमें जो मैं आपको special app बता रहा था आपका face shape ढूंढने के लिए, वो special app है लेंसकार्ट की ऐप, जो आपको आराम से आपके फ्रंट कैमरा से आपका face shape भी बता देगा और आपके लिए सूटेबल फ्रेम्स भी सजेस्ट कर देगा। तो आपकी face shape ढूंढने की प्रॉब्लम ही गई। अब अपनी सेकंड बोनस टिप में नजर के चश्मे पहनने वाले भाइयों के लिए आप लोग सिंपली प्रिस्क्रिप्शन या पावर्ड सनग्लासेस बनवा सकते हो खुद के लिए। अब ये सनग्लासेस सिंपली सनग्लासेस की तरह ही दिखते हैं, पर वो सनग्लासेस के जीरो नंबर के लेंसेज को चेंज करके आपकी नजर के चश्मे के पावर के लेंसेज उन सनग्लासेस में डाल देते हैं। तो इसको करवाने के बाद आप जब भी सनग्लासेस पहनोगे तो आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर दिखेगा। मैं होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप मेरी latest five things men wear that women love और hair style according to your face shape वाली वीडियोस भी देख सकते हो। और हमेशा ऐसे ही शानदार कंटेंट देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना।